हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं पालक दिया गोभी, जिसको हम बोलेंगे hariyali gobhi. उसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए पहले हम देख लेते हैं। चलिए, पहले हमने गोभी लिए, पालक, इधर हमने प्याज काट के रखे, अदरक लहसुन, दो ग्रीन चिल्ली, धनिया का पत्ता, टमाटर प्यूरी, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, चार पांच काली मिर्च, दो तीन लौंग और काजू, दो सूखी लाल मिर्च, एक छोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और आधा चम्मच जीरा, स्वाद अनुसार हल्दी, नमक और एक चम्मच गरम मसाला। यही सब चीज़ को लेके हम बनाने वाले हैं hariyali gobhi. चलिए बनाते हैं।
फ्रेंड्स, हम जो गोभी रखे थे उसमें हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ चम्मच नमक डाल के हम उसको गर्म पानी में पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसमें गर्म पानी मिला के, क्योंकि गोभी में गोभी में छोटे छोटे कीड़े होते हैं जो हमको दिखाई नहीं देते, इसमें वो निकल जाएंगे। इसको यहाँ छोड़ लेते हैं। दूसरे साइड में हम अपना मसाला तैयार करते हैं। पहले हम पालक, काजू, छोटी इलायची और जीरा, सूखी लाल मिर्च, ये सब का एक पेस्ट बनाएंगे। पहले हम तेल, कढ़ाई में तेल डाल दिए। तेल गरम हो गया तो काजू, वो जो सब सामग्री है वो सब डाल दिए। वो सब फ्राई हो गया, उसमें हम पालक डाल दिए। उस सामग्री में हमारा जो काजू, सूखा लाल मिर्च, जीरा, छोटी इलायची, दालचीनी, और इसको हम मिक्स में एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, हम निकाल लिए हैं फ्राई करके। अब कढ़ाई साफ कर लिए हैं और थोड़ी सी तेल डाल देते हैं, एक दो चम्मच। और जो गोभी को हम छान लिए हैं, अभी हम उसको गोभी को फ्राई करते जाएंगे। गोभी हमारा फ्राई हो गया है। अब हमको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, गोभी निकाल लिए हैं। फिर उसी कढ़ाई को साफ कर लिए और उसमें हम अभी दो चम्मच तेल डालते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है। हम दो ग्रीन चिली डाल देते हैं, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची और लौंग, काली मिर्च, वो सब चटक गया है। हम अभी उसमें प्याज डाल देते हैं। प्याज को हम सुनहरा होने तक भून लेते हैं। प्याज हमारा भुन चुका है। अभी हम अदरक और लहसुन के पेस्ट भी डाल देते हैं और सारे मसाले को हम चला लेते हैं अच्छे से। मसाला हमारा हो गया है। अभी हम टमाटो प्यूरी डाल देते हैं।
टमाटो प्यूरी डालने के बाद हम स्वाद अनुसार नमक, हल्दी मिला हल्दी मिला के फिर उसको थोड़ा सा चला लेते हैं। अब उसमें गरम मसाला मिलाते हैं और सारे मसाले को चलाते हुए उसको भूनते जाएंगे। जब मसाला तेल छोड़ देगा, ये देखिए हमारा मसाला भून चुका है। अब हम स्टेज पर जो पालक का प्यूरी बना के रखे थे उसको छोड़ देंगे और अच्छी तरह सारे मसाले, पालक प्यूरी सब अच्छी तरह मिला लेंगे। ऊपर से और एक डेढ़ कप पानी भी मिला लेते हैं। जब इसमें बॉयल आ जाए तब हम उसमें गोभी छोड़ देते हैं। ये देखिए हमारा मसाले में बॉयल आ चुका है। अभी कभी गोभी को छोड़ के हम उसको अच्छी तरह चला लेंगे और उसको ढक के स्लो आंच पर ढक के पकने के लिए छोड़ देते हैं। दो तीन मिनट के बाद हम उसको ढक्कन खोल, दो तीन मिनट हो गया है, ढक्कन खोल के देखते हैं। ये देखिए हमारा पालक दिया गोभी कितना अच्छा तरह बन चुका है। अभी हम धनिया का पत्ता डाल के उसको मिला लेते हैं। और हम थोड़ा सा मलाई इसमें मिलाते हैं। घर का दूध में, दूध से जो निकाला मलाई उसको थोड़ा फेंट लेते हैं और उसको मिला के चला लेते हैं। हमारा गोभी, पालक दिया गोभी, hariyali gobhi बन के रेडी हो गई है।